हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Study Nonstop में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक अगस्त के सभी इंपॉर्टेंट current affairs और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे दो क्वेश्चंस भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना रहेगा और आप इस वीडियो की पीडीएफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, ई गवर्नेंस पर बाईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये अभी आयोजित नहीं किया गया है, आयोजित किया जाएगा, तो यहाँ पर गलती से लिख गया है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी मेघालय में। ई गवर्नेंस पर बाईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन आठ से नौ अगस्त दो हज़ार उन्नीस तक मेघालय की राजधानी शिलोंग में आयोजित किया जाएगा। और इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम है digital India success to excellence. Digital India success to excellence इसकी थीम है और ये मेघालय में आयोजित किया जाएगा। तो मेघालय की राजधानी क्या है? मेघालय की राजधानी शिलोंग। और वर्तमान में मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और मेघालय के राज्यपाल हैं तथागत रॉय। और मेघालय की राजभाषा क्या है? तो मेघालय की राजभाषा है इंग्लिश और इंग्लिश ये नागालैंड की भी राजभाषा है। और कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि विश्व में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? तो मेघालय में एक जगह है मासिनराम, जहाँ पर विश्व में सर्वाधिक वर्षा होती है। और मेघालय में गारो खासी जैंतिया जनजातियाँ पाई जाती हैं, तो ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। गारो खासी जैंतिया मेघालय में पाई जाती हैं और इन्हीं जनजातियों के नाम पर मेघालय में तीन पहाड़ियों के नाम भी रखे गए हैं, यानी कि मेघालय में गारो खासी जैंतिया नाम की तीन पहाड़ियाँ भी हैं। अगला प्रश्न, हाल ही में किसे वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन बी राजीव कुमार को। ये है राजीव कुमार, तो राजीव कुमार को वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। अभी तक वित्त सचिव थे सुभाष चंद्र गर्ग, तो अब राजीव कुमार ये नए वित्त सचिव बन गए हैं। और अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था, अभी हाल ही में गृह सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? गृह सचिव के रूप में अभी हाल ही में अजय कुमार भल्ला को नियुक्त किया गया है। तो इनका नाम भी आप याद रखिए, राजीव कुमार इनको वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है और अजय कुमार भल्ला इनको गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न, हाल ही में किसे लंदन में प्रतिष्ठित इंडियन वुमेन ऑफ इन्फ्लुएंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन है प्रिया प्रियदर्शनी जैन को। यह है प्रिया प्रियदर्शनी जैन और ये एक फैशन डिज़ाइनर और सोशल वर्कर हैं। तो अभी हाल में प्रिया प्रियदर्शनी जैन को यूनाइटेड किंगडम की संसद हाउस ऑफ लॉर्ड्स में इंडियन वुमेन ऑफ इन्फ्लुएंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
अगला प्रश्न, हाल ही में सुबीर गोकर्ण का निधन हो गया, वे क्या थे? तो सुबीर गोकर्ण ये आर बी आई के पूर्व डिप्टी गवर्नर थे। ये थे सुबीर गोकर्ण और ये आर बी आई के पूर्व डिप्टी गवर्नर और प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे। तो अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है और ये आर बी आई के पूर्व डिप्टी गवर्नर थे। तो आर बी आई आर बी आई की फुल फॉर्म होती है Reserve Bank of India. R B I की स्थापना हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को। आर बी आई का मुख्यालय मुंबई में और वर्तमान में आर बी आई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास और शक्तिकांत दास ये आर बी आई के पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं। अगला प्रश्न, भारत ने किस देश से R twenty seven air to air मिसाइलों के अधिग्रहण करने के लिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका आंसर ऑप्शन है रूस। अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना ने रूस से पंद्रह सौ करोड़ रुपए की are twenty seven मिसाइलों को खरीदने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया है और इस मिसाइल का वजन है दो सौ तिरपन किलोग्राम और ये हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है और इसे साठ किलोमीटर की रेंज तक पच्चीस किलोमीटर की ऊंचाई से लॉन्च किया जा सकता है। तो भारत पंद्रह सौ करोड़ रुपए में रूस से are twenty seven missile खरीदेगा। और यहाँ पर बात हुई है रूस की, तो रूस की राजधानी है मास्को, रूस की करेंसी है रूबल, रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन और रूस के प्रधानमंत्री हैं दिमित्री मेदवेदेव। अगला प्रश्न, अमेरिकी दूतावास ने कहाँ पर दक्षिण Asia air quality tech camp का आयोजन किया? तो इसका आंसर ऑप्शन डी काठमांडू में। तो अभी हाल में अमेरिकी दूतावास ने नेपाल की राजधानी काठमांडू में दक्षिण Asia air quality tech camp का आयोजन किया है और इसका उद्देश्य है राजनीतिक, सामाजिक और वैज्ञानिक समस्याओं के पहलुओं को संबोधित करना और दक्षिण एशिया में वायु गुणवत्ता में सुधार करने के लिए नागरिकों, समाज और मीडिया की क्षमता में सुधार करना। तो अमेरिकी दूतावास ने नेपाल की राजधानी काठमांडू में दक्षिण Asia air quality tech camp का आयोजन किया है और काठमांडू ये नेपाल की राजधानी है। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाल की करेंसी है नेपाली रुपया और नेपाल की राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी और नेपाल के प्रधानमंत्री हैं के पी शर्मा ओली। अगला प्रश्न, इंफोसिस ने कहां पर अपने अत्याधुनिक साइबर डिफेंस सेंटर के शुभारंभ की घोषणा की है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी रोमानिया में। तो इंफोसिस ने रोमानिया में अपने अत्याधुनिक साइबर डिफेंस सेंटर के शुभारंभ की घोषणा की है।
और यहाँ पर बात हुई है इन्फोसिस की, तो इन्फोसिस इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटक में और इसके वर्तमान में चेयरमैन है नंदन नीलेकणी। और यहाँ पर बात हुई है रोमानिया की, तो रोमानिया रोमानिया की राजधानी है बुखारेस्ट, बुखारेस्ट रोमानिया की राजधानी है। और रोमानिया की करेंसी है लीव, लीव रोमानिया की करेंसी है। और रोमानिया के राष्ट्रपति हैं क्लाउस लोहानिस, क्लाउस लोहानिस रोमानिया के राष्ट्रपति हैं। तो अगला प्रश्न, बी सी सी आई ने हाल ही में किस खिलाड़ी को डोपिंग उल्लंघन के कारण आठ महीने के लिए निलंबित कर दिया है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी पृथ्वी शॉ को। यह है पृथ्वी शॉ। तो बी सी सी आई ने पृथ्वी शॉ को डोपिंग उल्लंघन के कारण आठ महीने के लिए निलंबित कर दिया है। बी सी सी आई की फुल फॉर्म होती है Board of Control for Cricket in India और बी सी सी आई की स्थापना हुई थी नाइनटीन ट्वेंटी एट में। अगला प्रश्न, हाल ही में किस खिलाड़ी ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो अभी हाल ही में वेणुगोपाल राव ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है। यह है वेणुगोपाल राव और ये पूर्व भारतीय बल्लेबाज हैं। तो इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। और कल के प्रश्न, कल मैंने आपसे दो प्रश्न पूछे थे। पहला प्रश्न था, लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किसे प्राक्कलन समिति का अध्यक्ष चुना गया है? तो इसका सही आंसर था गिरीश बापट को। और दूसरा प्रश्न था, जर्मन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती है? तो इसका सही आंसर था मैक्स वर्स्टपन को, जो कि रेड बुल के चालक हैं। और लगभग सभी लोगों ने इन दोनों प्रश्नों का सही आंसर दिया है। और आज आपके लिए पहला प्रश्न है, हाल ही में कहाँ की प्रसिद्ध मिठाई रसगोला को जी I tag दिया गया है? और आज आपके लिए दूसरा प्रश्न है, बिहार के नए राज्यपाल कौन बन गए हैं? तो इन दोनों प्रश्नों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं current affairs के वीडियोस हर रोज़ सुबह चार बजे अपलोड करता हूँ। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए, जिससे मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं कल सुबह, तब तक के लिए good bye and take care.